नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है तेईस जनवरी और आज है आज़ाद हिंद फौज के संस्थापक नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती। तो मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में पढ़ेंगे हम आज के करंट अफेयर और इसी के साथ पढ़ेंगे मध्य प्रदेश के ट्वेंटी ट्वेंटी के करंट अफेयर, ठीक है। तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं रिवीजन के साथ। जो हमने कल करंट अफेयर करे थे उनका रिवीजन कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम करेंगे आज के करंट अफेयर, ठीक है। तो देखिए, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नरसिंहपुर जिले में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा का अनावरण किया। तो कहाँ पर किया है ये? नरसिंहपुर में, ठीक है, नरसिंहपुर के गोटेगांव स्टेडियम में किया है, ठीक है। तो याद रखिएगा। अच्छा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती कब मनाई जाती है? तो तेईस जनवरी, जनवरी को मनाई जाती है, ठीक है। और इनकी एक सौ पच्चीसवीं जयंती के दिन से हम मनाएंगे क्या? पराक्रम दिवस, ठीक है, तेईस जनवरी को। नेक्स्ट देखते हैं, सुश्री उषा ठाकुर बाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को शौर्य स्मारक भोपाल में स्वाधीनता संग्राम पर आधारित ऑनलाइन प्रतियोगिता का पुरस्कार वितरण करेंगे, ठीक है। तो कहाँ से करेगी ये? शौर्य स्मारक भोपाल से। अच्छा, उषा ठाकुर के पास कौन सा विभाग है? तो इनके पास है पर्यटन और आध्यात्मिक विभाग है, ठीक है। मध्य प्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद भोपाल और आईआईटी इंदौर इंस्टीट्यूट के साथ एक एमओयू हस्ताक्षर की है, ठीक है। एमओयू मतलब मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। तो किसके साथ, किसने किसने? मध्य प्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद भोपाल और आईआईटी इंदौर ने, ठीक है। और जो मध्य प्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद है इसके महानिदेशक कौन है? तो ये है डॉक्टर अनिल कोठारी है। और आईआईटी इंदौर के इन्हें निदेशक कौन है? तो ये है डॉक्टर जैन है, ठीक है। तो याद रखिएगा डॉक्टर एन के जैन। अच्छा, बात आती है यहाँ विज्ञान प्रौद्योगिकी की, ठीक है। तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है? ओम प्रकाश सखलेचा है, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है? डॉक्टर ओम प्रकाश सखलेचा। अब देखते हैं नेक्स्ट, मध्य प्रदेश क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी, ठीक है, ई अटेंडेंस प्रणाली प्रयास को सफलता के पाँच वर्ष पूर्ण हो गए हैं, ठीक है। कितने वर्ष पूर्ण हो गए? पाँच वर्ष पूर्ण हो गए। मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी। ई अटेंडेंस मतलब आधार लिंक करवा के जो थंब से अटेंडेंस होती है ना, वो है, ठीक है। अंतरजातीय विवाह प्रोत्साहन योजना में तेरह सौ अड़तीस दंपतियों को प्रोत्साहन राशि दी गई है, ठीक है। अंतरजातीय विवाह प्रोत्साहन। अच्छा, इसमें एक दंपति को कितनी राशि दी जाती है? तो दो लाख रुपए दी जाती है, याद रखिएगा। और इसमें जो अनुसूचित जनजाति से विवाह करता है पिछड़ा वर्ग वाला, तो वो होता है अंतरजातीय विवाह, ठीक है। अब देखते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो राज्य शासन ने आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के रोडमैप लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए कितने अंतर्विभागीय मंत्री समूह का गठन किया है? तो ये किया है नौ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, नौ। अच्छा, नौ समूह कौन कौन से है वो? तो ये है महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास, बाल कल्याण समूह, गरीब कल्याण समूह, लोक स्वास्थ्य सुशासन समूह, शिक्षा समूह और एक राजस्व अर्जन समूह, कृषि समूह, ठीक है, और एक अधोसंरचना समूह, ठीक है, और रोजगार समूह, ठीक है। राज्य शासन ने किसकी अध्यक्षता में राज्य स्तरीय अनुसरण अनुश्रवण समिति गठित की है? तो किसकी अध्यक्षता में की है? तो देखिए ये की है हमारे मुख्य सचिव इकबाल सिंह की अध्यक्षता में, ठीक है। किसकी अध्यक्षता में? हमारे मुख्य सचिव इकबाल सिंह। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, मुख्य सचिव, ठीक है। देखिए दो समिति गठित की गई है, कौन कौन सी? एक तो राज्य स्तरीय अनुश्रवण समिति और एक कौन सी है? राज्य स्तरीय खाद्य सुरक्षा और मानक सलाहकार समिति। दो समिति गठित करी गई है, ठीक है। तो इसके जो मुख्य अध्यक्षता कौन रही करेगा? ये करेंगे हमारे मुख्य सचिव। मुख्य सचिव कौन है? श्री इकबाल सिंह है, ठीक है। ये मध्य प्रदेश के तैंतीसवें मुख्य सचिव है। अच्छा, मध्य प्रदेश के पहले मुख्य सचिव कौन है? तो ये थे Shri H S Kamat, Shri H S Kamat थे, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। विप्रो समूह सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट सेंटर मध्य प्रदेश के किस शहर में खुलेगा? तो ये मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में खुलेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, भोपाल में। अच्छा, विप्रो समूह की बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1945 में हुई थी, ठीक है। और इसके संस्थापक कौन है? अजीम प्रेमजी है, ठीक है। और इसका मुख्यालय है कहाँ पर? बेंगलोर में है। और जो इसके सीईओ और एमडी है ये कौन है? थियरी डेलापोर्टे है, ठीक है, तो याद रखिएगा। अच्छा, यहाँ पर बात आती है बेंगलोर की। बेंगलोर कर्नाटका की राजधानी है, ठीक है। और कर्नाटका के जो राज्यपाल है वो कौन है? वजुभाई वाला है। और मुख्यमंत्री कौन है? बी एस येदियुरप्पा है, ठीक है, तो याद रखिएगा। और बेंगलोर को आईटी सिटी भी बोला जाता है इंडिया की, है ना। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। श्री कमल पटेल ने किस जिले में साइकिल चलाकर सम्मान अभियान का समापन किया है? तो ये किस जिले में किया है? ये हरदा जिले में किया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, हरदा जिला। अच्छा, जो सम्मान अभियान है इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो 11 जनवरी को इसकी शुरुआत हुई थी। और इसका जो थीम थी सम्मान अभियान की, ये थे क्या, ये, ये क्या थी? ये थी गुड्डी, ठीक है, याद रखिएगा थीम क्या थी? गुड्डी थी। और इसमें असली हीरो को सम्मानित किया जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा द्वारा किस जिले में सीमन स्टेशन का लोकार्पण किया गया है? ठीक है, तो ये किस जिले में किया गया है? ये दतिया जिले में किया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, दतिया जिला, ठीक है। अच्छा, ये मध्य प्रदेश का दूसरा सीमन स्टेशन है, ठीक है, कहाँ? जो दतिया जिले में खुलेगा, ठीक है। तो पहला कहाँ पर है? ये है भोपाल में, पहला है भोपाल में और दूसरा बनेगा कहाँ पर? दतिया में, ठीक है। राज्य शासन द्वारा प्रदेश में उच्च नस्ल के दुधारू पशु बढ़ाकर प्रदेश को दुग्ध उत्पादन में देश में प्रथम स्थान पर लाने के प्रयास किए जा रहे हैं, ठीक है। तो इसी कड़ी के, इसी कड़ी में तेईस जनवरी को प्रदेश के दूसरे सीमन स्टेशन का लोकार्पण किसने किया? हमारे गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने। अच्छा, यहाँ हमारे प्रबंधक, प्रबंध संचालक राज्य पशु, पशुधन और कुक्कुट विकास निगम श्री कौन है? एच बी एस भदौरिया है, ठीक है।
अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में लोकप्रिय भज, भजन गायक कौन? नरेंद्र चंचल का निधन हो गया। तो उनका जन्म स्थान कहाँ पर था? ये थे अमृतसर के, ठीक है। और अमृतसर कहाँ पर है? ये पंजाब में है, ठीक है। तो याद रखिएगा। अब देखते हैं हम Madhya Pradesh करंट अफेयर 2020 जो हमने कल देखे थे करंट अफेयर, उनका रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। तो आशीष चोपड़ा ने बांग्लादेश में हुई साउथ एशिया कराटे चैंपियनशिप में भारत का प्रतिनिधित्व कर गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। तो ये कहाँ से है? ये बैतूल जिले से है, मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट से है, ठीक है। तो याद रखिएगा। मध्य प्रदेश में राशन उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए अंतरराज्यीय पोर्टेबिलिटी की व्यवस्था जनवरी 2020 से लागू कर दी गई है, ठीक है। अंतर्जातीय पोर्टेबिलिटी की व्यवस्था कब से ये कर दी गई है? जनवरी 2020 से। पूर्व मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ ने भारत भवन में Bhopal literature and art festival 2020 का शुभारंभ कब किया था? तो ये किया था 10 जनवरी 2020 को, ठीक है। कहाँ पर? भारत भवन में। क्या? Bhopal literature and art festival 2020 का शुभारंभ। मध्य प्रदेश का पहला हरित अपशिष्ट यानी ग्रीन वेस्ट निष्पादन केंद्र कहाँ पर बनेगा? ये बना है भोपाल में, ठीक है। तो याद रखिएगा भोपाल में बना है, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। छह रोग उन्मूलन कार्यक्रम के अंतर्गत सीधी जिले में एक्टिव केस फाइंडिंग सर्वे अभियान प्रारंभ किया गया। किस जिले में किया गया? ये सीधी जिले में, ठीक है। यहाँ पर छह है एक्टिव केस फाइंडिंग सर्वे अभियान, कहाँ पर? सीधी जिले में। राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार 2017 किसको मिला है? ये सुमन कल्याणपुर को मिला है। अच्छा, 2017 का सुमन कल्याणपुर को मिला था, तो 2018 का किसे मिला था? ये मिला था श्री कुलदीप सिंह को मिला था, ठीक है। याद रखिएगा श्री कुलदीप सिंह को मिला था। अब बात आती है राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार की, तो इसकी शुरुआत कब हुई थी? ये हुई थी उन्नीस सौ चौरासी पचासी में, ठीक है, 1984-85 में हुई थी। और इसमें राशि की जा, कितनी दी जाती है सम्मान राशि? तो ये दी जाती है 2 लाख रुपए, ठीक है। और क्षेत्र कौन सा है इसका? संगीत है। अब देखते हैं हम 2020 के करंट अफेयर, किसको अमरकंटक महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है कैलाश खेर को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, Kailash Kher, ठीक है। और अमरकंटक कहाँ पर है? तो ये है मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में, ठीक है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में, ठीक है। और एशिया का पहला इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय कहाँ पर है? ये भी अमरकंटक में है, ठीक है। तो याद रखिएगा। अमरकंटक महोत्सव कब मनाया गया था? तो ये मनाया गया था 31 जनवरी से 2 फरवरी तक, ठीक है, 31 जनवरी से 2 फरवरी तक। और प्रसिद्ध गायक, इनको पद्मश्री भी मिल चुका है कैलाश खेर को, कब मिला था ये? 2017 में। तो इन, इनको ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है, ठीक है। और अमरकंटक से कौन सी नदी निकलती है? सोन नदी भी का उद्गम स्थल भी अमरकंटक है, नर्मदा नदी का भी उद्गम स्थल कहाँ पर है? अमरकंटक में है, तो याद रखिएगा। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। शिवराज सिंह चौहान ने 30 मार्च 2020 को मध्य प्रदेश के कौन से मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? तो ये ली थी 19वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, 19वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो ये थे पंडित रविशंकर शुक्ल, ठीक है, और इनका जो कार्यकाल था वो 60 दिनों का था, ठीक है। और मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो ये थी उमा भारती, और इनका कार्यकाल कितना था? दो सौ उनसाठ दिनों का था, ठीक है। और मध्य प्रदेश में तीन बार राष्ट्रीय शासन लगा लग चुका है। कब कब लगा था ये? 1977 में लगा था, 1980 में लगा था और 1992 में लगा था, ठीक है। और देखिए यहाँ पे चौहान ने 30 मार्च 2020 को मध्य प्रदेश के तेईस उन्नीसवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली और मध्य प्रदेश के इतिहास में ऐसा करने वाले हुए चौ-, चौथी बार सीएम बने, ठीक है। पहला नेता है जो, जो चौथी बार सीएम बने हैं। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रदेश, किस मध्य प्रदेश विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष चुना गया है? तो ये किसे चुना गया है? ये हमारे पूर्व मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ को चुना गया है नेता प्रतिपक्ष का नेता, ठीक है। और ये कहाँ से विधायक है? ये है छिंदवाड़ा से विधायक है, ठीक है, जो कि मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है, ठीक है, कहाँ? छिंदवाड़ा। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के महाअधिवक्ता कौन है? तो ये है पुरुषेंद्र कौरव। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, पुरुषेंद्र कौरव। अब देखते हैं योजनाएं तो 2019 में चलाई गई थी, तो कौन-कौन सी योजनाएं चलाई गई थी? जय किसान फसल ऋण योजना, कृषि शक्ति योजना, युवा स्वामी स्वाभिमान योजना, आपकी पेंशन आपके द्वार योजना, इंदिरा किसान ज्योति योजना, संजीवनी क्लिनिक योजना और एक जननी एम्बुलेंस सेवा योजना, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं 2019 में चलाई गई वाली, ठीक है, तो याद रखिएगा। और एक पुरस्कार देख लेते हैं, तो किस शहर को प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट अवार्ड मिला है? तो ये मिला है भोपाल डिस्ट्रिक्ट को, ठीक, ठीक है, नहीं इंदौर डिस्ट्रिक्ट को मिला है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, इंदौर को मिला है। और किसने दिया है इसको? तो ये आमिर खान ने दिया है, ठीक है। आमिर खान ने इंदौर की सीईओ नेहा मीना को वेस्ट प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट का अवार्ड दिया। कब दिया था ये? 12 जनवरी 2020 को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, इंदौर, ठीक है, इंदौर होगा। देखो हमने जो 2020 में, ठीक है, मध्य प्रदेश में योजनाएं जो चली है और जो पुरस्कार मिले हैं मध्य प्रदेश में, तो वो हमने अलग से एक वीडियो बना के कवर किया है। अगर आप चाहो तो लेक्चर देख सकते हो, वीडियो के नीचे लिंक दी हुई है, ठीक है। और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। और ये आज का कल का जो सवाल था, रूपसी स्टेडियम कहाँ स्थित है, तो ये कहाँ पर है? ये ग्वालियर में है। और ये आंसर दिया गया है आशीष ठाकुर के द्वारा, ठीक है, बहुत अच्छा आंसर दिया है इन्होंने, ऐसे ही आंसर करिएगा। और आज का सवाल है MPPSC 2015 प्री का, ठीक है, इंदौर में आकाशवाणी केंद्र की स्थापना कब हुई थी, ये है आज का सवाल। और ये हमारा Telegram Channel, हर दिन होते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन के क्विज, ठीक है, इसकी भी लिंक वीडियो के नीचे दी हुई है। और ये हमारा Instagram Channel, इसकी भी लिंक दी हुई है। Thank you for watching this video.